हेलो my dears, कैसे हैं आप सब? Welcome to my YouTube channel let's go to success. आज हम करने जा रहे हैं hire purchase versus lease financing. Hire purchase में देखिए क्या होता है, ये टाइप ऑफ financing है जिसमें क्या है कि कोई पर्सन एसेट खरीदना चाहता है लेकिन उसके पास ह्यूज अमाउंट नहीं है एसेट को परचेज करने का, तो वो क्या करता है, सेलर के पास जाता है और सेलर उसको ऑफर देता है कि वो कुछ डाउन पेमेंट उसको उसी टाइम कर दे परचेजिंग के टाइम, बाकी का जो अमाउंट है वो उसको इंस्टॉलमेंट में पे कर सकता है। और जब उसने सारी इंस्टॉलमेंट्स पे कर दी तब क्या है, ओनरशिप हायर परचेजर के पास आ जाएगी। तो ये क्या है, एक बहुत ही बढ़िया सिस्टम है और बहुत ही यूनिक मेथड है सेलिंग गुड्स का। Hire purchase system is a special system of purchase and sale of goods. It is a unique method of selling goods in which the purchaser is required to pay the agreed amount in different periodical installment. ये क्या है, एक तरह से इंस्टॉलमेंट क्रेडिट है। The buyer acquires the possession of the goods immediately. जब उन दोनों के बायर और सेलर के बीच में, यानी कि बायर हो गया हायर परचेजर और जो गुड्स सेल कर रहा है वो हो गया हायर वेंडर, जब दोनों के बीच में एग्रीमेंट हो जाता है, हायर परचेज एग्रीमेंट हो जाता है, तो बायर्स को साथ के साथ गुड्स का पोजेशन मिल जाता है, उनका उसको अधिकार मिल जाता है, उसको यूज करने का राइट मिल जाता है। And agrees to pay the total purchase price in instalment. तो वो क्या करता है, कुछ ना कुछ डाउन पेमेंट करता है, जो रेस्ट अमाउंट है वो इंस्टॉलमेंट में पे करता है। जो भी इंस्टॉलमेंट पे करता है उसको ट्रीट किया जाता है एज अ हायर चार्ज। और जब लास्ट इंस्टॉलमेंट पे की जाती है तो ओनरशिप ट्रांसफर हो जाती है सेलर टू बायर। देखिए इसमें क्या होता है, पोजेशन तो हायर परचेजर को मिल गया लेकिन ओनरशिप सेलर के हैंड्स में रहती है। जब लास्ट इंस्टॉलमेंट की पेमेंट हो जाती है तब क्या है, ओनरशिप ट्रांसफर हो जाती है seller to buyer. The hire vendor has the right to repossess the asset in case of difficulties in obtaining the payment of installment. इस दौरान क्या है कि अगर हायर वेंडर को कोई डिफिकल्टी आ रही है या फिर हायर परचेजर कोई आ, क्या नाम है इंस्टॉलमेंट पे नहीं कर रहा, वो इंसॉल्वेंट हो गया है या लुनेटिक कंडीशन में आ गया है, तो क्या है हायर वेंडर के पास राइट होता है कि वो गुड्स का पोजेशन वापस ले सकता है, वापस उसे अपने अधिकार में ले सकता है। इसे हम एक डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। मिस्टर राम जो कि हायर परचेजर हैं, मिस्टर श्याम जो कि हायर वेंडर हैं। मिस्टर राम मिस्टर श्याम के पास जाते हैं कोई एसेट्स परचेज करने के लिए, तो वो क्या करते हैं, उनको एसेट दोनों के बीच में एग्रीमेंट हो जाता है। मिस्टर राम कुछ ना कुछ डाउन पेमेंट कर देते हैं, वो कितना भी हो सकता है, thirty percent, twenty percent, forty percent. बाकी का इनके बीच में क्या एग्रीमेंट होता है इंस्टॉलमेंट में पे करने का। तो मिस्टर श्याम उनको गुड्स दे देते हैं, उनको पोजेशन दे देते हैं, यूज करने का राइट दे देते हैं। अब ओनरशिप क्या है, किसके पास रहेगी, हायर वेंडर के पास। लेकिन जब मिस्टर राम ने लास्ट इंस्टॉलमेंट पे कर दी तो ओनरशिप ट्रांसफर हो जाएगी मिस्टर राम के पास, जो कि एक हायर परचेजर है।
Features of hire purchase, first है agreement. There is a necessary concept, necessary content of hire purchase that there should be agreement between hire purchaser and hire vendor. Agreement होना चाहिए। एग्रीमेंट में सब कुछ तय होता है, सारी कंडीशंस, कितना इंस्टॉलमेंट रहेगा, कितना हायर चार्ज रहेगा, कितना टाइम पीरियड रहेगा, तो दोनों के बीच में एग्रीमेंट होना चाहिए। अनकंडीशनल एग्रीमेंट होना चाहिए। पोजेशन ऑफ मशीनरी, जब दोनों के बीच में एग्रीमेंट हो जाता है तो डाउन पेमेंट करने के बाद पोजेशन ऑफ मशीनरी किसके पास चला जाता है, हायर परचेजर के पास। मोड ऑफ पेमेंट क्या है, इंस्टॉलमेंट में पेमेंट की जाती है। ओनरशिप ऑफ प्रॉपर्टी, जब तक पूरी इंस्टॉल लास्ट इंस्टॉलमेंट की पेमेंट नहीं हो जाती ओनरशिप रहती है हायर वेंडर के पास। लास्ट इंस्टॉलमेंट की पेमेंट करने के बाद ओनरशिप ट्रांसफर हो जाती है सेलर टू बायर। जो भी इंस्टॉलमेंट्स फिक्स होती है उसको हम ट्रीट करते हैं as a hire charge. Buyer के पास ऑप्शन है कि वो कभी भी एग्रीमेंट को टर्मिनेट कर सकता है और हायर वेंडर को वो गुड्स वापस, एसेट वापस कर सकता है। राइट टू रिपोजेस, अगर हायर परचेज इंस्टॉलमेंट हो जाता है या, या फिर वो क्या है उसके इंस्टॉलमेंट नहीं पे करता तो हायर वेंडर के पास राइट है अपनी गुड्स को वापस ले सकता है। नेक्स्ट है लीज financing. ये भी टाइप की financing है, ये लॉन्ग टर्म financing है। इसमें क्या है कि ओनर जो कि लेजर होता है और यूजर ऑफ एसेट जो कि लेजी होता है, दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है। क्या है लेजर, क्या है लेजी को एसेट को यूज करने का राइट देता है। देखिए हायर परचेज से कैसे डिफरेंट है। It is a contractual agreement between the owner of the asset जो कि लेजर बोला जाता है और यूजर जिसको लेजी बोला जाता है, whereby the owner permits the user to economically use the asset on the payment of periodical amount which is in the form of lease rent for a specific period of time. इसमें क्या है कि जो ओनर है यूजर को यूज करने का राइट दे देता है और क्या पीरियडिकली पेमेंट करता है, उसे लेता रहता है। इसमें क्या है, title of goods remain with the owner of the asset. जो ओनरशिप है गुड्स की वो हमेशा लेजर के पास रहती है, लेजी के पास कभी भी ट्रांसफर नहीं होती। Under lease financing the lessee is given the right to use the asset. उसको क्या सिर्फ यूज करने का राइट मिल, मिलता है, जो ओनरशिप है वो हमेशा लेजर के पास ही रहती है। और जब लीज कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाता है at the end of the time period, जो एसेट है वो लेजर के पास वापस आ जाती है। अब देखिए types of lease, two types की लीज होती हैं, operating lease and financing lease. Operating lease क्या होता है कि जो लेजर होता है वो लेजी को क्या है ना एसेट यूज करने का राइट दे देता है और जो सारा रिस्क होता है एसेट से जुड़ा हुआ इसकी ऑब्सोलसेंस या फिर कोई भी रिस्क होता है वो लेजर के पास रहता है। कोई भी खर्चा होता है एसेट से रिलेटेड वो लेजर पे करता है, यानी कि ऑनर पे करता है। और फाइनेंशियल लीज क्या है, इसके इंपॉर्टेंट, इसके अपोजिट है, ये कि लॉन्ग टर्म लीज है। इसमें क्या है कि जो भी सारा खर्चा होता है, जो भी सारा रिस्क होता है वो किसका होता है, वो लेजी का होता है। वो क्या है कि इरिवोकेबल कॉन्ट्रैक्ट है। इसको में क्या है कि जो लेजी है वो कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ नहीं सकता। इसी में lessor does not render any, ना ही लेजर उसको कोई सर्विस देता है। अब हम करते हैं इन दोनों के बीच में difference. Lease financing versus hire purchase financing. सबसे फर्स्ट है ओनरशिप। देखिए जो लीज फाइनेंस है उसमें क्या है कि ओनरशिप प्रॉपर्टी का किसके पास रहता है, लेजर के पास रहता है। जो लीजी लेजी होता है सिर्फ वो यूजर होता है। और हायर परचेज में क्या है, लास्ट इंस्टॉलमेंट के बाद ओनरशिप क्या है, ट्रांसफर हो जाती है सेलर टू बायर। डेप्रिसिएशन, इसमें लीज financing में क्या है, जो डेप्रिसिएशन चार्ज कर, करता है कौन करता है, वो लेजर करता है, अपनी बुक्स में रिकॉर्ड करता है। और हायर परचेज में डेप्रिसिएशन की जो भी एंट्रीज होती हैं रिकॉर्ड करता है वो कौन करता है, वो हायर परचेजर करता है। वॉल्यूम ऑफ फंड, इसमें क्या है कि बहुत ज्यादा वॉल्यूम ऑफ फंड की नीड होती है, जिसकी एयरक्राफ्ट हो गया, शिप्स हो गया, हैवी मशीनरी हो गया। इसमें क्या है, जो लो अमाउंट की financing है, automobiles, office equipment etcetera. Extent, इसमें क्या कोई ज्यादा मार्जिन नहीं होता, डाउन पेमेंट की जरूरत नहीं होती। इसमें क्या डाउन पेमेंट कुछ ना कुछ करना पड़ता है। मेंटेनेंस कॉस्ट, हायर परचेज में जो मेंटेनेंस कॉस्ट है इसमें क्या है, लीज financing के टाइप के ऊपर डिपेंड करता है। ऑपरेटिंग लीज में जो सारा मेंटेनेंस कॉस्ट है वो पे करता है लेजर, लेकिन financing लीज में जो सारी ऑपरेटिंग कॉस्ट है, मेंटेनिंग कॉस्ट है वो पे करता है लेजी। और हायर परचेज financing में हायर जो हायर परचेज है वो सारी मेंटेन कॉस्ट पे करता है। I hope आपको समझ आया होगा। Thank you, good luck.